बच्चों, आज हम पढ़ेंगे कक्षा नौवीं की हिंदी विषय की पुस्तक क्षितिज भाग एक, जो कि कक्षा नौवीं के लिए हिंदी की पाठ्य पुस्तक है। इस पुस्तक के पाठ जो है premchand ke fate jute, जो कि हरिशंकर परसाई जी की रचना है। premchand ke fate jute यह पाठ हमने पढ़ लिया था। यदि आपने इसका वीडियो नहीं देखा हो तो चैनल की प्लेलिस्ट पर जाकर देख सकते हो बच्चों। और इसी तरह के और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो आज हम इस पाठ के प्रश्नोत्तर करेंगे। तो इसके प्रश्नोत्तर में प्रश्न पहला है, हरिशंकर परसाई ने premchand का जो शब्द चित्र हमारे सामने प्रस्तुत किया है उससे premchand के व्यक्तित्व की कौन कौन सी विशेषताएं उभर कर आती है। तो इस प्रश्न का उत्तर हमें कॉपी में करना पड़ेगा। तो प्रश्न है, हरिशंकर परसाई ने premchand का जो शब्द चित्र हमारे सामने प्रस्तुत किया है उससे premchand के व्यक्तित्व की कौन कौन सी विशेषताएं उभर कर आती है। तो इसका उत्तर है, तो सबसे पहले तो हम लिखेंगे उत्तर में हरिशंकर परसाई ने premchand का जो शब्द चित्र हमारे सामने प्रस्तुत किया है उससे premchand के व्यक्तित्व की निम्नलिखित विशेषता उभर कर आती है। तो ये तो प्रश्न में से ही लिखा हमने। तो इनकी जो विशेषता है, premchand जी की जो विशेषता है वो हमने विशेषता मुख्य मुख्य लिख दी है। तो पहला है सादा जीवन। premchand आडंबर व दिखावे से दूर रहते थे, वे सादा व सरल जीवन जीते थे। ठीक है, वे सादा व सरल जीवन जीते थे। दूसरा है संघर्षशील व्यक्ति। premchand का जीवन संघर्षशील था, उन्होंने अपने जीवन में बहुत सी मुसीबतों का सामना किया था। तीसरा है आदर्शवादी व्यक्ति। premchand आदर्शवादी व्यक्ति थे, वे अपने जीवन में नियम धर्म का पालन करते थे। चौथा है सरल स्वभाव के व्यक्ति। premchand का स्वभाव सरल था, फोटो खिंचाने के लिए भी वे अपने सरल स्वभाव के साथ बिना किसी दिखावटीपन के खड़े हो जाते हैं। पांचवा है सामाजिक कुरीतियों के विरोधी। premchand ने सामाजिक कुरीतियों का विरोध किया था, वे कुरीतियों से बचकर नहीं निकले बल्कि उनका डटकर सामना किया था। तो यह जो विशेषता हमने पाठ में से लिखी है, तो आपको जब इस प्रश्न का उत्तर याद करोगे बच्चों तो आपको मुख्य मुख्य विशेषता आप याद रख लो और बाकी के जो लाइनें आप पढ़ लो तो आपको उस समय भी याद हो जाएगी। तो इनकी मुख्य विशेषताएं हैं सादा जीवन, संघर्षशील व्यक्ति, आदर्शवादी व्यक्ति, सरल स्वभाव के व्यक्ति और सामाजिक कुरीतियों के विरोधी। प्रश्न नंबर दूसरा है, सही कथन के सामने सही का निशान लगाइए। तो इसमें चार ऑप्शन दे रखे हैं, तो हमें सही कथन जो होगा उस पर राइट का निशान लगाना है। ठीक है, तो इसमें क वाला है, बाएं पांव का जूता ठीक है मगर दाहिने जूते में बड़ा छेद हो गया है जिसमें से अंगुली बाहर निकल आई है। तो यह कथन सही नहीं है बच्चों, यह कथन गलत है, क्योंकि premchand के जो है बाएं पांव का जूता ठीक है, यह गलत है क्योंकि उनके दाहिने पांव का जूता ठीक है मगर बाएं जूते में बड़ा छेद हो गया था, तो यहाँ बाएं जूते में छेद हो गया था, तो यह कथन सही नहीं है। ख वाला है, लोग तो इत्र चुपड़ कर फोटो खिंचाते हैं जिससे फोटो में खुशबू आ जाती है, तो यह सही कथन है। इस पाठ के अनुसार यह कथन सही है, ऐसा कथन इस पाठ में दे रखा है। अगला है, तुम्हारी यह व्यंग मुस्कान मेरे हौसले बढ़ाती है, तो यह कथन गलत है क्योंकि यहाँ पे हौसले बढ़ाते नहीं, हौसले पस्त करती आता है। अगला जो कथन है, जिसे तुम घृणित समझते हो उसकी तरफ अंगूठे से इशारा करते हो, तो यह कथन भी गलत है क्योंकि इस पाठ में दे रखा है कि जिसे तुम घृणित समझते हो उसकी तरफ हाथ की नहीं पांव की उंगली से इशारा करते हो, तो यहाँ पे अंगूठे से इशारा करते हो लिखा, इसलिए गलत है। तो यहाँ पे यह वाला जो कथन ख वाला है वह राइट है, बाकी कथन गलत है। अगला प्रश्न नंबर तीसरा है, नीचे दी गई पंक्तियों में निहित व्यंग को स्पष्ट कीजिए। तो इन पंक्तियों में निहित व्यंग को स्पष्ट करना है। पहली पंक्ति है क वाली, जूता हमेशा टोपी से कीमती रहा है, अब तो जूते की कीमत और बढ़ गई है और एक जूते पर पच्चीस सौ टोपियां न्योछावर होती है। तो हम इस प्रश्न की जो निहित व्यंग है उसको स्पष्ट हमें कॉपी में करना पड़ेगा बच्चों। तो यहाँ पर हम देख लेते हैं। उत्तर है, जूते और टोपी की तुलना करते हुए बताया है कि जूते का स्थान पैरों में होता है जबकि टोपी का सिर पर, फिर भी जूता अधिक कीमती होता है। जूता ताकतवर सामर्थ्य का प्रतीक है और टोपी सम्मान की प्रतीक है। वर्तमान में जूते की कीमत और अधिक बढ़ गई है। लोग अपने सामर्थ्य व ताकत के बल पर सम्मान भी खरीद लेते हैं। ठीक है, लोग अपनी सामर्थ्य और ताकत के बल पर सम्मान भी खरीद लेते हैं, इसलिए जूते की कीमत अभी वर्तमान में बढ़ गई है। तो इसमें यही व्यंग किया गया है कि जूता पैरों में है, उसके बावजूद वह सामर्थ्य और ताकत के बल पर टोपी को भी खरीद सकता, मतलब सम्मान को भी खरीद सकता है। अब इसके बाद ख वाला जो दे रखा है, तुम पर्दे का महत्व ही नहीं जानते, हम पर्दे पर कुर्बान हो रहे हैं। तो यहाँ पर जो व्यंग है वो है, प्रेमचंद जी ने अपनी बुराइयों को कभी ढकने का प्रयास नहीं किया। ठीक है, प्रेमचंद जी ने अपनी बुराइयों को कभी ढकने का प्रयास नहीं किया, वे बुराइयों पर पर्दा नहीं डालते थे। लेकिन वर्तमान में लोगों का मुख्य प्रयास अपनी बुराइयों को ढकने का रहता है, अर्थात वे बुराइयों को पर्दे के पीछे छुपा कर रखना चाहते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर जो व्यंग है यह ये बताया गया है कि प्रेमचंद जी जिस प्रकार अपनी बुराइयों को नहीं छुपाते थे, वह जैसे थे उसी सरल रूप में हर किसी के सामने थे, जबकि वर्तमान में क्या हो रहा है कि हम तो अपनी बुराइयों को छुपाकर पर्दे के पीछे रखना चाहते हैं और केवल अच्छा ही अच्छा दिखाना चाहते हैं। तो इस प्रकार यह व्यंग था। इसमें अगला जो ग वाला है, जिसे तुम घृणित समझते हो उसकी तरफ हाथ की हाथ की नहीं पाँव की अंगुली से इशारा करते हो, है ना। तो जिसे तुम घृणित समझते हो उसकी तरफ हाथ की नहीं पाँव की अंगुली से इशारा करते हो। तो इसका उत्तर है, जो निहित व्यंग है वह है premchand सामाजिक बुराइयों के विरोधी रहे हैं, वे इन बुराइयों को घृणित समझते हैं। ठीक है, premchand जी जो है सामाजिक बुराइयों के विरोधी रहे हैं और इन बुराइयों को वो घृणित समझते हैं और उनकी तरफ हाथ की उंगली से इशारा भी नहीं करना चाहते। मतलब उन बुराइयों को इतना घृणित समझते हैं कि उनकी तरफ वो अपने हाथ की उंगली से भी इशारा नहीं करना चाहते। वे इन बुराइयों की ओर पांव की उंगली से इशारा करके लोगों को सचेत करने का प्रयास करते हैं। तो यहाँ यह व्यंग था इसमें और यह तीनों हमने कर लिए हैं। अब प्रश्न नंबर जो चौथा, अब जो प्रश्न चौथा दे रखा है इसमें पाठ में एक जगह पर लेखक सोचता है कि फोटो खिंचाने की अगर यह पोशाक है तो पहनने की कैसी होगी, लेकिन अगले ही पल वह विचार बदलता है कि नहीं, इस आदमी की अलग-अलग पोशाकें नहीं होगी। आपके अनुसार इस संदर्भ में premchand के बारे में लेखक के विचार बदलने की क्या वजह हो सकती है? तो लेखक के विचार premchand के बारे में क्यों बदल गए थे? क्योंकि उन्होंने पहले तो यह सोचा था कि फोटो खिंचाने की अगर यह पोशाक है तो पहनने की कैसी होगी, लेकिन बाद में तुरंत ही अगले ही पल उनके मन में ऐसा विचार आया कि नहीं, इस आदमी की अलग-अलग पोशाकें नहीं होगी। तो ऐसा क्यों हुआ था? तो इसका उत्तर है, चौथे का उत्तर है बच्चों, चौथे का उत्तर है premchand के बारे में लेखक के विचार बदलने की मुख्य वजह हो सकती है कि सर्वप्रथम उन्होंने सामान्य व्यक्ति के रूप में premchand को देखा। ठीक है, सर्वप्रथम जैसे हम, हम भी हर किसी को सर्वप्रथम एक सामान्य व्यक्ति के रूप में ही देखते हैं, तो सर्वप्रथम लेखक ने भी premchand को एक सामान्य व्यक्ति के रूप में देखा, जिससे उन्हें लगा कि फोटो खिंचाने की अगर यह पोशाक है तो पहनने की कैसी होगी। लेकिन अगले ही पर उन्हें आभास हुआ कि premchand सीधे और सहज इंसान थे, वे दिखावे में विश्वास नहीं करते थे। इसलिए लेखक के विचार बदलते हैं कि नहीं, इस आदमी के अलग-अलग पोशाकें नहीं होगी। मतलब वह अलग-अलग पोशाक में केवल फोटो खिंचाने के लिए अपनी पोशाक को नहीं बदलेगा, वह जैसा है उसी रूप में वहां पर फोटो में भी दिखाई दे रहा है। तो इस प्रकार हमने premchand के व्यक्तित्व की विशेषता भी साथ में देख ली कि वह बहुत सहज और सरल स्वभाव के इंसान थे और दिखावे में बिल्कुल भी विश्वास नहीं करते थे। प्रश्न पांचवा है, आपने यह व्यंग पढ़ा, इसे पढ़कर आपको लेखक की कौन सी बातें आकर्षित करती है? तो इस व्यंग में हमें लेखक की कौन सी बातें आकर्षित करती है? तो यहाँ पर हमें लेखक की जो बातें आकर्षित करती वो है, हमें लेखक की निम्नलिखित बातें आकर्षित करती है।
पहला, लेखक सीधे व सरल रूप में प्रेमचंद के बारे में अपने विचार प्रस्तुत करते हैं। तो लेखक जो है अपने विचार बिल्कुल सीधे और सरल रूप में व्यक्त कर रहे हैं, जैसा उनके मन में भाव आ रहे हैं वैसे ही वो अपने विचार हमें प्रस्तुत कर रहे हैं। दूसरा, लेखक ने सटीक रूप से प्रेमचंद का शब्द चित्र प्रस्तुत किया है। बिल्कुल सटीक रूप से कि प्रेमचंद के जूते के जूते किस तरह से फटे हुए, उनकी उंगली किस प्रकार दिखाई दे रही है, उनकी वेशभूषा कैसी है, सब कुछ स्पष्ट हमें समझ में आ रहा उसमें। तीसरा, इस व्यंग में लेखक ने स्वयं को भी प्रस्तुत किया और अपनी कमियां भी बताई है। ठीक है, लेखक ने स्वयं को भी इसे प्रस्तुत किया कि यदि मैं उनकी जगह होता तो मैं ऐसा नहीं करता। इस प्रकार से उन्होंने स्वयं को भी इस लेख में जोड़ रखा है। लेखक को मनुष्य स्वभाव और मानव समाज की गहरी समझ है, क्योंकि इसी कारण से प्रेमचंद के भी जो स्वभाव है उसको स्पष्ट रूप से हमारे सामने प्रस्तुत कर पाए हैं और मानव समाज के प्रति जो उनकी समझ है वह भी हमें इस लेख में दिखाई देती है। और इसके बाद अगला पॉइंट है, व्यंग के माध्यम से लेखक ने सामाजिक बुराइयों के प्रति विरोध प्रस्तुत किया। तो लेखक ने भी सामाजिक बुराइयों के प्रति अपना विरोध इस लेख के माध्यम से व्यक्त किया है। अब अगला प्रश्न छठा है, पाठ में टीले शब्द का प्रयोग किस संदर्भों को इंगित करने के लिए किया गया होगा? तो टीले शब्द का प्रयोग पाठ में किया गया था, टीले जिसे कि प्रेमचंद ठोकर मारते होंगे और उनका जूता फट गया होगा। तो इसका उत्तर हो सकता है बच्चों, इसका उत्तर है पाठ में टीले शब्द का प्रयोग किस किन संदर्भों को इंगित करने के लिए किया गया होगा। तो इस पाठ में बताया गया है कि प्रेमचंद जी ने अपना जूता किसी सख्त चीज या टीले को ठोकर मारकर फाड़ लिया होगा। वास्तव में यह सख्त चीज या टीला समाज में फैली बुराइयां, कुरीतियां, अन्याय और अधर्म है। इन सामाजिक बुराइयों का विरोध प्रेमचंद आजीवन अपने लेखन के माध्यम से करते रहे। ठीक है, ये अन्याय लिखा बच्चों, अन्याय और अधर्म का विरोध उन्होंने अपने लेखों के माध्यम से हमेशा से ही किया है और आजीवन अपने लेखन के माध्यम से वह यह करते रहे हैं। तो टीले शब्द का प्रयोग सामाजिक बुराइयों के लिए किया गया है। बाद रचना और अभिव्यक्ति के जो दो प्रश्न दे रखे बच्चों, आप अपने मन से कर सकते हो। ठीक है, प्रेमचंद के फटे जूते को आधार बनाकर परसाई जी ने यह व्यंग लिखा। आप भी किसी व्यक्ति की पोशाक को आधार बनाकर एक व्यंग लिखे, तो आप भी किसी की पोशाक मतलब वेशभूषा को आधार बनाकर अपने विचार यहाँ लिख सकते हो। और अगला है, आपकी दृष्टि में वेशभूषा के प्रति लोगों की सोच में क्या परिवर्तन आया है? तो वेशभूषा के प्रति लोगों की सोच में यह परिवर्तन आया है कि लोग अब अपनी वेशभूषा पर अधिक ध्यान देते हैं, क्योंकि आजकल के समय में, वर्तमान समय में लोग दिखावे पर अधिक ध्यान दे रहे हैं। भले ही उनके पास और कुछ हो न हो, लेकिन वो कपड़े हमेशा अच्छे पहनने की कोशिश करते हैं। तो बच्चों, ये दो क्वेश्चन है, आप अपने मन से कर सकते हो और ये इतने इम्पोर्टेंट भी नहीं है।
भाषा अध्ययन में एक क्वेश्चन है जो आप कर सकते हो बच्चों। पाठ में आए मुहावरे छाटिए और उनका वाक्यों में प्रयोग कीजिए। तो मुहावरे जो है व्याकरण में भी आ सकते हैं, इसलिए प्रश्न हम कर लेते हैं। और दसवां प्रश्न करने की आवश्यकता नहीं। प्रेमचंद जी की जो विशेषण जो व्यक्त किए गए हैं, उनके व्यक्त, प्रेमचंद के व्यक्तित्व को उभारने के लिए लेखक ने जिन विशेषणों का उपयोग किया उनकी सूची बनाइए। तो ये सूची आप अपने मन से भी बना सकते हो। सादा जीवन, उच्च विचार और सरल व्यक्तित्व, इस प्रकार के विशेषण आप लिख सकते हो। और आगे जो के जो प्रश्नों में हमने उनकी जो विशेषताएं लिखी थी वो भी आप विशेषण में यहाँ लिख सकते हो। तो हम प्रश्न नंबर नौवा कर लेते हैं, मुहावरे छाटिए वाला, ठीक है। तो मुहावरे जो जो प्रयोग हुए हैं वो हम कर लेंगे, तो हम व्याकरण की भी तैयारी कर लेंगे साथ में। तो पहला है मुहावरा इस पाठ में जो आया है वह अटक जाना, ठीक है। इसका अर्थ है रुक जाना या स्थिर हो जाना। प्रयोग है लेखक की दृष्टि प्रेमचंद के जूते पर अटक गई। अगला मुहावरा है कुएं के तल में होना, इसका अर्थ है बहुत गहराई में होना। प्रयोग है क्या चाबी कुएं के तल में है जो ढूंढने में इतनी देर लग रही है। अगला मुहावरा है न्योछावर होना, इसका अर्थ है कुर्बान करना या कुर्बान होना। प्रयोग है देश के लिए वीरों ने अपना सब कुछ न्योछावर कर दिया। अगला मुहावरा है लहू लुहान होना, खून से लथपथ होना। प्रयोग है दुर्घटना होने से कई लोग लहू लुहान हो गए। अगला मुहावरा है हौसले पस्त करना, हतोत्साहित करना। प्रयोग है सैनिकों की वीरता देखकर दुश्मनों के हौसले पस्त हो गए। अगला मुहावरा है बरका कर निकलना, अर्थ है बचकर निकलना। मोहन उधार मांगने वालों को बरका कर निकल गया, मतलब उनसे बचकर निकल गया। और एक और मुहावरा है यहाँ पर ठोकर मारना, पैरों से मारना। प्रयोग है हमें बुराइयों को ठोकर मारकर आगे बढ़ना चाहिए। तो इस प्रकार इस पाठ के प्रश्नोत्तर हम कर चुके हैं बच्चों। ये जो मुहावरे वाला प्रश्न है ये हमने व्याकरण की दृष्टि से करा है और जो ऊपर के जो छह क्वेश्चन हैं वह इम्पोर्टेंट थे जो हमने पहले ही कर लिए।